आप फर्स्ट टाइम दिल्ली आते हो तो एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए Delhi Metro का सहारा लेना पड़ेगा। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा Delhi Metro में आप किस टाइप से सफ़र कर सकते हो। Delhi Metro में सफ़र करने के लिए आप टोकन के माध्यम से भी सफ़र कर सकते हो, चाहे तो आप स्मार्ट कार्ड के माध्यम से भी सफ़र कर सकते हो। टोकन से आप जो है टिकट काउंटर के पास जाओगे तो आपको जो है टोकन ले लेना। टोकन आपको कहाँ से कहाँ तक जाना है वो बता दोगे आप, तो आपको जो है टोकन मिल जाएगा। स्मार्ट कार्ड से भी आप सफ़र कर सकते हो, स्मार्ट कार्ड से ज़्यादा फ़ायदा है। स्मार्ट कार्ड में क्या होता है कि आप जो है कहीं भी जाओगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टोकन में क्या होता है कि आप कहाँ से कहाँ तक ले टोकन आपने लिया है, उसके आगे जाओगे तो आपको फ़ाइन पे करना पड़ेगा। लेकिन स्मार्ट कार्ड में ऐसा नहीं होता है। स्मार्ट कार्ड में जो है आप कहीं से भी कहीं जा सकते हो, आपको एक रुपये भी जो है फ़ाइन पे नहीं करना पड़ेगा। और स्मार्ट कार्ड में क्या होता है कि आपको जो है लाइन में नहीं लगना पड़ेगा। टोकन कटाने के लिए जो है काफ़ी ज़्यादा भीड़ रहता है, तो टोकन कटाने के लिए आपको लाइन में लगना पड़ेगा। लेकिन स्मार्ट कार्ड में ऐसा नहीं होता, आप चाहे तो मोबाइल फ़ोन से भी पेटीएम के माध्यम से भी रिचार्ज कर सकते हो, चाहे तो आप काउंटर के, के पास जाके भी रिचार्ज कर सकते हो। स्मार्ट कार्ड जो है आपको डेढ़ सौ रुपये में आपको मिलेगा, जिसमें पचास रुपये स्मार्ट कार्ड का दाम है और एक सौ रुपये जो है आपको बैलेंस मिलेगा। तो जो है जब भी आप स्मार्ट कार्ड रिटर्न करोगे तो आपको कुछ पैसे काट के आप पेमेंट पे कर दिया जाएगा। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप स्मार्ट कार्ड ही ले लेना अच्छा रहेगा। तो स्मार्ट कार्ड से ये भी होता है कि जब उनमें जो है टोकन से आपको साठ रुपये लग रहा है तो स्मार्ट कार्ड से जो है आपको पचपन रुपये लगेगा, मतलब पाँच रुपये को आपको बेनिफिट देखने के लिए मिलेगा। इससे ज़्यादा भी बेनिफिट देखने के लिए मिलेगा। अगर ऑफिस आवर रहेगा तो उस टाइम आपको कम बेनिफिट देखने के लिए मिलेगा, और बारह बजे, एक बजे, तीन बजे के आसपास सफ़र करोगे तो इस टाइम जो है आपको कम चार्ज थोड़ा सा कम देखने के लिए मिलेगा। ऑफिस आवर में थोड़ा सा भीड़ रहता है, जिसके कारण जो है उस टाइम जो है चार्ज ज़्यादा लगता है, तीन चार रुपये ज़्यादा लगता है। बाकी ऑफिस आवर नहीं रहता है तो तीन चार रुपये कम लगता है। तो जो है स्मार्ट कार्ड से जो है काफ़ी ज़्यादा थोड़ा सा अच्छा रहता है, क्योंकि उसमें जो है कहीं भी जाओगे तो आपको फाइन का टेंशन नहीं, क्योंकि जो है माइंड चेंज हो जाता है। जब आप मेट्रो के अंदर आओगे इसके बाद लगेगा कि नहीं यार आगे चलते हैं, तो और टिकट के मतलब टोकन के माध्यम से आप आगे जाओगे तो आपको आगे फाइन लग जाएगा। लेकिन स्मार्ट कार्ड में कोई ऐसा टेंशन नहीं है, आप कहीं भी ट्रेवल करोगे कोई दिक्कत नहीं है। आप हुडा सिटी सेंटर तरफ जाना चाहते हो आगे तक जाओ, हुडा सिटी सेंटर तक, जिधर भी जाना चाहते हो, रिठाला के साइड जाना चाहते हो, अलग अलग लाइन बना हुआ है, आप जहाँ भी है। और Delhi Metro में सफ़र करने के लिए आपको कोई दिक्कत होता है तो आप जो है Delhi Metro ऐप जो है गूगल प्ले स्टोर पे है, वहाँ पे आप उसे डाउनलोड कर लेना और इसमें जो है मैप आपको देखने के लिए मिलेगा, तो मैप भी आप वहाँ पे यूज कर लेना, मैप के माध्यम से जो आपको पता चल जाएगा।
ये प्लेटफॉर्म जो है काफ़ी छोटा लग रहा है, ये सिविल लाइन है। मैं आप लोगों को प्लेटफॉर्म का नज़ारा दिखाता हूँ। ये काफ़ी छोटा है, उधर से जो ट्रेन आएगी ये देख सकते हो कितना छोटा है। और उधर जो है वैसे इससे सब जो है metro स्टेशन जो है बड़ा बड़ा है, लेकिन ये काफ़ी छोटा देखने के लिए यहाँ पे मिल रहा है।